अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे tamarind rice. तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम, ये है मुट्ठी भर इमली। तो इमली को पहले अच्छे से धो लेंगे हम। धो लेने के बाद में ये पानी फेंक देंगे। अब हम इसमें फिर से साफ़ पानी ऐड कर लेंगे एक गिलास, और इमली को भीगने के लिए रख देंगे 20 मिनट के लिए। और जब ये इमली अच्छे से भीग जाएगी, जब हम इसको हाथों से इस तरह से मथ कर इसका रस निकाल लेंगे। और ये बनाएंगे हम 500 ग्राम चावल के साथ में, यानी कि आधा किलो चावल लेंगे हम। तो 500 ग्राम चावल के लिए एक गिलास का जो इमली का रस हमने निकाल के रख लिया है वो काफ़ी हो जाएगा। तो इमली का रस अच्छे से निकाल लेने के बाद में अब हम इसको छान लेंगे इस तरह से। और ये बनाएंगे हम basmati rice के साथ में। तो आप लोग अगर चाहे तो सोना मसूरी rice का भी यूज़ कर सकते। तो ये देखिए इस तरह से इमली का जो खट्टा है वो छान लेना है, गाढ़ा खट्टा निकाल लेना है इसका। और ये है उबले हुए चावल। तो चावलों को हमने पका के पहले से ही रख लिया है। तो 500 ग्राम चावल है ये basmati rice. तो आप लोग अगर चाहे तो सोना मसूरी rice का भी इस्तेमाल कर सकते। तो चलिए अब हम tamarind rice बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए पैन में कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे, राई ज़ीरा ऐड करेंगे। अब आधा कप फली लेंगे। तो फली आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर ले सकते। अब हम बिल्कुल लो फ्लेम पे फली को फ्राई करेंगे। फली का हल्का सा कलर चेंज होने तक इसको फ्राई कर लेंगे बिल्कुल लो हीट पे। और जैसे ही इसका हल्का सा कलर चेंज होगा, अब हम इसी के अंदर काजू ऐड कर लेंगे। तो काजू भी आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से ऐड कर ले सकते हैं इसके अंदर। काजू को भी हम हल्का सा फ्राई करेंगे, बिल्कुल हल्का सा कलर चेंज होने तक। और ये है माश की दाल और चने की दाल। चने की दाल 1 tablespoon और माश की दाल 1 tablespoon. और ये है करी पत्ता, 2 हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची को हम स्लिट करके ऐड करेंगे। अच्छे से चम्मच से हिला लेंगे इस तरह से। थोड़ी सी लाल सूखी मिर्च, 2 पिंच हींग ऐड करेंगे। और अगर आप लोग हींग ऐड नहीं करना चाह रहे हैं तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से चम्मच से हिला लेंगे इस तरह से। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और नमक। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर लीजिए।
थोड़ी सी पीसी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे अब। तो हरी मिर्ची भी आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ऐड कर ले सकते। इमली का निकाला हुआ रस ऐड करेंगे अब। तो इमली का रस ऐड कर लेने के बाद में अब हम इसको पकाएंगे मीडियम हीट पे पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए पाँच मिनट तक हमने इसको पका लिया था। अब हम इसमें पके हुए चावल ऐड कर लेंगे। अब हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से मिला लेने के बाद में अब हम फ्लेम ऑफ कर लेंगे। अब ये tamarind rice बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। तो आप लोग भी इस Recipe को ज़रूर ट्राई करके देखिए और अगर ये Recipe अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।